नमस्कार, मैं हूँ जिया और आप देख रहे हैं The Khabardar News. वैज्ञानिकों ने खोजा जवान रहने का राज, शरीर में ही छिपा है जवान रहने का फॉर्मूला। पूरी जिंदगी या फिर बुढ़ापे की उम्र तक कौन जवान बनकर नहीं जीना चाहता, इसको लेकर दुनिया भर में तरह-तरह के शोध किए जा रहे हैं। ऐसे ही एक शोध में जवान बने रहने के पीछे के राज से पर्दा उठा है। आज की इस वीडियो में हम उसी राज से पर्दा उठाने की कोशिश करेंगे। नई वैज्ञानिक शोध के अनुसार अगर हड्डियों में मौजूद एक खास तरह का हार्मोन की मात्रा सही रहे तो हम बुढ़ापे से बच जाएंगे और याददाश्त भी कमज़ोर नहीं होगी। वैज्ञानिकों ने इसी बात का पता लगा लिया है कि बुढ़ापे को भगाने का राज हमारी हड्डियों में ही छिपा है। इसी में पैदा होने वाले एक हार्मोन की वजह से हम जवान रह सकते हैं। कोलंबिया यूनिवर्सिटी के जेनेटिक्स विभाग के प्रमुख प्रोफेसर गेरार्ड कारसेंटी पिछले 30 सालों से हड्डियों में छिपे इस राज को जानने के लिए रिसर्च कर रहे थे। उन्होंने हड्डियों में पैदा होने वाले हार्मोन ऑस्टियोकैल्सियम पर रिसर्च के दौरान पाया कि हड्डियों के अंदर पुराने टिश्यू को हटाता है और नए टिश्यू बनाता है। ऑस्टियोकैल्सियम हार्मोन की वजह से ही हमारी लंबाई बढ़ती है। गेरार्ड ने चूहों में इस हार्मोन के जीन निकालकर उसका अध्ययन किया तो पता चला कि हार्मोन हमारे शरीर की कई प्रतिक्रियाओं को प्रभावित करता है। प्रोफेसर गेरार्ड कारसेंटी का कहना है कि पहले ऐसा माना जाता था कि हड्डियों के ढांचे से हमारा शरीर सिर्फ खड़ा रहता है, लेकिन ऐसा नहीं है। हड्डियां हमारे शरीर में इससे ज़्यादा क्रियाओं को प्रभावित करती हैं। हड्डियों के अंदर मौजूद टिश्यूज हमारे शरीर के अन्य टिश्यूज के साथ सहयोग करती हैं। हड्डियां अपने खुद के हार्मोन बनाती हैं और जो दूसरे अंगों तक संकेत भेजने का काम करती हैं। इसकी मदद से ही हम कसरत करते हैं। इससे बुढ़ापे को रोकने और याददाश्त बढ़ाने में मदद मिलती है। प्रोफेसर गेरार्ड कारसेंटी का कहना है कि बुढ़ापा ना आने देने के लिए शरीर में ऑस्टियोकैल्सियम बढ़ाने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। नियमित कसरत से हड्डियां अपने ऑस्टियोकैल्सियम खुद बनाने लगती हैं। वैज्ञानिक ऑस्टियोकैल्सियम की दवा बनाने में जुटे हैं ताकि यह हार्मोन लंबे समय तक शरीर में रहकर बुढ़ापे की बीमारियों से बचा सके। उधर यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया के वैज्ञानिक ने बूढ़े चूहे पर किए गए एक शोध में पता लगाया है कि अगर ब्लड प्लाज्मा का आधा हिस्सा निकालकर उसकी जगह सलाइन और एम्बुलिन में बदल दिया जाने से भी उम्र बढ़ने की प्रक्रिया उलट जाती है।
इसी प्रक्रिया में मांसपेशियां, दिमाग और लीवर के टिश्यूज भी फिर से जवान होने लगते हैं। रिसर्च टीम अब तक का यह नतीजा निकालने में जुटी है कि क्या यह संशोधित ब्लड प्लाज्मा उम्र के साथ जुड़ी बीमारियों के इलाज में कारगर है या नहीं। इसी तरह की और स्वास्थ्य संबंधी जानकारी पर वीडियो देखने के लिए बने रहिए the Khabardar News के साथ। नमस्कार।